तो बाली थाना क्षेत्र के सेवाड़ी गाँव में घर के बाहर खेल रहे दो साल के मासूम को ट्रक चालक ने कुचल दिया है। हादसे में बच्चे की मौके पर ही मौत बताई जा रही है। मौके से भाग रहे ट्रक चालक को ग्रामीणों ने पकड़ा और पिटाई कर डाली। आपको बताते चले, हादसे के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, जिन्हें ग्रामीणों ने संभाल लिया है। पुलिस के अनुसार सेवाड़ी निवासी दो वर्षीय बालक चिराग पुत्र देवाराम मीणा मंगलवार को अपने घर के बाहर स्कूल के आगे खेल रहा था। इस दौरान तेज गति से आए ट्रक चालक ने लापरवाही के वाहन चलाते हुए मासूम को कुचल दिया, जिससे मासूम के मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई है। आपको बताते चले, ग्रामीणों ने ट्रक चालक को पकड़कर उसकी पिटाई कर दी, पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने ट्रक जब्त कर लिया है, शव परिजनों को सौंप दिया। राजगढ़ एसएचओ रहे विष्णुदत्त विश्नोई की खुदकुशी के 15 महीने बाद मंगलवार की रात बेटे लक्ष्य ने फांसी लगाकर जान दे दी है। आपको बताते चले, खुदकुशी की वजह सामने नहीं आई है क्योंकि बारहवीं के छात्र लक्ष्य ने कोई सुसाइड नोट नहीं लिखा। विश्नोई के खुदकुशी प्रकरण में विधायक पर आरोप लगने के कारण ये मामला चर्चा में रहा था। इसकी अभी तक आपको बताते चले सीबीआई जांच जारी है और इसी के साथ साथ बीकानेर के खतुरिया कॉलोनी में बिश्नोई की पत्नी, बेटी और बेटे के साथ रह रही थी। आपको बताते चले, मंगलवार को ऑनलाइन क्लास के बाद शाम करीब साढ़े सात बजे लक्ष्य छत पर बने कमरे में गया। वहां बाथरूम में लगे हुक से फांसी का फंदा लगाकर आत्मदाह कर लिया। मंगलवार का व्रत खोलने के लिए घर वाले लक्ष्य को बुलाने कमरे में आए तो बाथरूम में उसका शव लटका मिला। आपको बताते चले, राजगढ़ थाने में एसएचओ रहे इंस्पेक्टर विष्णुदत्त ने पिछले साल 20 मई को थाने के क्वार्टर में ही आत्महत्या कर ली थी, जिसकी जांच जो है वो सीबीआई कर रही थी। और इस पूरे मामले के बाद आपको बताते चले, उनके बेटे की आत्महत्या की जानकारी मिलने पर पुलिस अधिकारी खतूरिया कॉलोनी स्थित निवास स्थान पर पहुंचे और पुलिस अब इस पूरे मामले की तहकीकात कर रही है। कुशीनगर के एक निजी विद्यालय के प्रबंधक पर उनके महिला स्टाफ द्वारा लगाए गए शारीरिक शोषण के आरोप के बाद पुलिस ने आज एफआईआर दर्ज कर ली है। कल महिला ने एसपी को प्रार्थना पत्र लिखा था। स्कूल में अश्लील हरकत और शारीरिक शोषण करने का आरोप लगाया था। साथ ही सैलरी मांगने पर प्रबंधक ने फोन पर भद्दी युवती को गालियां दी थी, जिसको महिला अध्यापिका ने अपने फोन में रिकॉर्ड कर लिया था। कल दोपहर भाई के साथ महिला अध्यापिका पुलिस जो अधीक्षक से मिलकर लिखित शिकायत महिला अध्यापिका ने दर्ज करा दी है और उसके बाद एसपी ने इस पूरे मामले की जांच सीओ सदर से कराई। छात्रा ने गालीबाज और अय्याश प्रबंधक पर आपको बताते चले एफआईआर जो है वो दर्ज करवा दी है। और यहाँ पर आपको यही बताते चले कि तत्काल गिरफ्तारी की मांग पीड़िता ने की है। छात्रों ने स्कूल प्रबंधक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। छात्रों का धरना अभी भी जारी है।